हेलो दोस्तों, आज मैं एक तितली हूँ और मैं आपके पास आई हूँ कहानी एक तितली की, जिसको लिखा है अंजन सरकार ने और इसका अनुवाद है पृथ्वीराज मोंगा का। हुँ? तो मैं एक छोटी सी तितली हूँ। हुँ? मेरी माँ कहती है कि मैं उसकी तरह ही सुंदर हूँ। अब मैं आपको अपने जीवन की कहानी सुनाती हूँ। My mother is too beautiful. हम्म मेरी माँ बहुत सुंदर है। उसके मखमल जैसे भूरे पंखों पर सफ़ेद रंग के धब्बे हैं। जब उसके पंख खुले होते हैं तो वो बहुत सुंदर फूल की तरह दिखती है। हम्म देख रहे हैं ना आप? मुझे अपनी माँ पर बहुत गर्व है। अक्टूबर का महीना था। एक दिन मेरी माँ बाग में उसे जंगली दूधिया पौधे के पास उड़कर पहुँची। फिर वह अपने पंख फड़फड़ाकर पौधे पर बैठ गई। थोड़ी देर बाद उसने कोमल हरे पत्ते के नीचे वाले हिस्से पर सफ़ेद रंग के अंडे दिए। तीसरे दिन अंडे में से नन्ही इल्लियाँ निकली। वे, मैं उनमें से एक थी। इस अवस्था को लार्वा कहा जाता है। मैं अंडे से बाहर निकलकर बहुत खुश थी। मैं पौधे पर इधर उधर चलती हुई हर समय पत्ते खाती रहती। मैं तेज़ी से बड़ी होने लगी। मैंने कई बार आवरण बदला, पता है? सिर्फ़ दो हफ्तों में मैं छः छः सात सेंटीमीटर लंबी हो गई। मैं बहुत जल्दी बड़ी हो गई थी। कुछ ही दिनों में मैं भूरी, पीली और नारंगी रंग की धारियों वाली बड़ी इल्ली बन गई। तब मैंने खाना बंद कर दिया। मैं बड़ी होशियार थी। मैं रेंगती हुई पौधों के पत्ते के नीचे चली गई। अपना सिर नीचे लटकाकर वहाँ मैंने रेशम जैसा कोया, जिसको कुकून भी कहते हैं, बुना। जल्दी ही मैंने अपने को कोए में बाँध लिया। देखा, यह एक पीले नारंगी रंग का कोया था जो मैंने बुना। नरम, गरम, आरामदेह और सुंदर कोया। माँ ने बताया कि अब मैं प्यूपा हूँ और इस दशा में मुझे आराम करना चाहिए।
अगले दिन पीला नारंगी कोया रंग बदलकर चमकदार रुपहला हो गया। उसके किनारे काले थे। यह मेरा रुपहला कोया था। अब मेरा प्यूपा अवस्था का आठवां दिन था। मेरे कोए का रुपहला रंग नीला होने लगा। सब कुछ बहुत जल्दी जल्दी हो रहा था। रुपहले कोए का रंग नीलापन लिए काला हो गया और वह धीरे धीरे चलने लगा। शुरू में कोए से बाहर निकले दो नन्हे नन्हे पाँव, फिर फिर और दो पाँव, और और दो पाँव और दो पंख। फिर उसके बाद अपनी, उसके बाद अपनी माँ की तरह यह रही मैं। मेरे छह पाँव और चार पंख। मेरे पंख गीले और मुड़े हुए थे। मैंने थोड़ा सा आराम किया, फिर मैं अपने पंख ऊपर नीचे फड़फड़ाने लगी। कुछ देर में मेरे पंख बड़े और सुंदर हो गए। अब मैं नन्ही सी तितली हूँ, पूरी तितली। पंख फड़फड़ाते हुए मैं खुशी खुशी उड़ती हूँ। हम्म ये थी मेरी कहानी।